प्रिय प्रतियोगियों प्रशिक्षित इसनातक का साग्षातकार अभी आगामी कुछ दिनों के पश्चात होने वाला है आज हम संसकत गंगा के चैनल पर उपस्थित हैं डाक्टर सर्वर के भूशन जी जो संसकत बिगत दसुं अरसुं से प्रयास सील है उनके सानित्धे में हम लोगों ने विशेश बिमर्श किया और तमाम सारे प्रतियोगियों का साग्षातकार भी लिया गया आज इस चैनल के माद्यम से सार रूप में कुछ विंदूओं को आपके समक्ष में इस उदेश से समुद घाटित करना चाहता हूँ ताकि इनका विशेश ध्यान रखते हुए आप इस परीक्षा में बहतर से बहतर रंक प्राप्त कर सकें सबसे पहला प्रशन ये उठता है कि वेश भूसा अर्थात परिधान हमारा कैसा हो साक्षातकार के लिए तो इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि किसी भी साक्षातकार में आपका परिधान बिल्कुल सामान ने होना चाहिए जिस प्रकार से आज बाजार में बिभिन प्रकार के वस्त उपलब्ध हैं आज कल कटे फटे पैंट शर्ट आर हैं तो इंपर विशेश ध्यान रख रहें दोनों ही वर्ग चाहे पुरुष वर्ग हों या महिला वर्ग हों अपने परिधान को बिल्कुल सामान ने रखें यदि महिलाएं विवाहित हैं तो वे शातिका में आवें वे साड़ी को अब सिधारन करें अन्यधा विवाहित हैं तो अपना अन्यवी कोई ऐसा परिधान ही पहने जो की बिल्कुल सादा हो सादगी भरा हो इसी प्रकार से पूर्षों से भी अपेक्षा की जाती है कि उनके कपड़े स्वच्छ हों और अतिसा मान्य हों फिर जब वे साक्षातकार में प्रवेश करते हैं तो इस बात की गंभीरता पर जरूर उन्हें ध्यान देना चाहिए कि संस्कत विशे का साक्षातकार है और यदि हम संस्कत बोल सकते हैं तभी ये कहें कि किमहम अन्ता आजनतुम शकनूम श्री मनता है अन्य था हिंदी का प्रयोग कें या कभी-कभी प्रयोग करने की आवशक्ता भी नहीं पड़ती क्योंकि अंदर से बेल बस्ती है तो वहाँ जो चपरासी खड़ा होता है दरवाजा खोल देता है तुरंत कैंडिडेट अंदर प्रवेश कर देता है और करने के बाद सारवजन करूर से नमस्ते ये कह दिया जाता है तो वात पूरी हो जाती है और वे संकेत कर देते हैं या बैठ जाईए फिर आपको बैठ जाना चाहिए धन्यवाद कह करके और उसके बाद एकदम सहज भाव में वहाँ घवराहत नहीं होनी चाहिए ये अकसर होता है देखा गया है कि कभी कभी वित्यार्थियों की जहवा लड़ खडाने लगती है शरीर में हाथ पेर में कभी कभी कमपन हो जाता है तो इस तरह की बातें नहूं बिल्कुल सहज भाव में वे आराम से बैठ जाए फिर वे एक एक बात पूछना आरम करते हैं कभी कभी तो संस्कत में कह देते हैं तो आप वा कि तयार रखें कह सकते हैं कि क्या आप संस्कत भाचा में बोल सकते हैं अगर आप बोल सकते हैं तो बहुत अच्छी बात अगर आप नहीं बोल सकते तो भी ये आप कहिए कि संस्कत भाचा के बिचार में हमें जानकारी है और लेकिन तो अभ्यास हमारा नही नहीं पड़ता और फिर उसके बाद अबूमन एक सवाल पूछा जाता है कि कोई श्रोक आपको याद है तो आप कहें कि हाँ याद है इसके लिए आप दो तिन श्रोक तयार करके जाएं जो आपकी पाठ्ठ पुस्तक से उसको सुनाईए और उसकी सांगोपांग तयारी किये रहिए कि उसमें से प्रेवत होने वाले शब्दों का अर्थ क्या है उनका निर्वचन क्या है कौन सा लंकार है कौन सा चंद है और क्वंसी बेंजनाई हैं तो इसलिए कुछ गंभीर बातों को भी ध्यार में रखी है क्योंकि कभी-कभी तो उतले सवाल भी किये जाते हैं परंट उन्हीं में से कभी-कभी बहुत गंभीर सवाल भी उठाए जाते हैं। इसलिए दोनों बिंदूओं का ध्यान रखें हैं। तो इस प्रकार से उनके सवालों का सहज भाव से जबाब दें। और वहां आहत नहीं हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि दो-तीन सवाल एक साथ किये और तीनों सवालों का उत्तर नहीं आया। तो भी वहां घबराने की कोई बात नहीं। अगले सवाल को तरित करने का प्रयास किये। और जिसका उत्तर मान लेजिए आपको पसंद नहीं आया कि उन्होंने गलत माना आप सही बताए तो उस पर जगड़िये भी नहीं आप कहिए कि ठीक हस्रीमान जी मुझे ये लग रहा था किन्तु आपने ये बताए तो मैं समझ गया तो इसलिए उनकी बातों पर सहमत ही ब्यक्ति करिके आगे बढ़ें और सामान नितया जो आपका पाठिक्रम है उसको सार रूप में अधीत करके जाएं क्योंकि ज़्यादा तर साहित्य और व्याक्रम इन्हीं दोनों पक्षों से प्रश्ण पूछे जाते हैं TGT में उत्तर प्रदेश में तो इसलिए इनके संदर्व में मुख्य रूप से अध्याइन करके जाएं तो ये सामान निवाते हैं जो कि आपके संधी समास व्याक्रम संधी समास और संज्यापरकरम इनसे संदर्वित प्रश्णों के संदर्व में और साहित्य में रस और रस से संबंधित रहने वाले अन्य पहलूं उपर जैसे की कथावस्त है और अभिनियता का पक्ष है तो इसलिए वस्त नेता और रस तीन ही साहित्य के मुख्य पक्ष इन तीनों पक्षों पर भी सामान निद्रिश्टे रखते हुए आप प्रवेश करें तो मुझे लगता है कि आराम से आपक इंटरिव बहुत अच्छे धंसे संपन्न हो सकता है निर्गमन करते समय पुनह उठें और सब को प्रणाम करें नमस्ते करके फिर आप सामान निद्भाव से बाहर आ जाएं और ये प्रयास करें कि कभी कभी कुरसी है तो बहुत कस करके भर्थी खींच लेते हैं तो शोर हो होता है तो इसलिए प्रयास करें कि सोर नहों इंटरिव में घुषते समय भी इतने सामान निभाव से घुषें कि आपके जूतों की आवाज भी नहों ये तो हर इंटरिव में प्रयाह लागू होता है ताकि उन्हें कोई आपकी आदत खराब ने लेगे और आपका बाल दिश्भूसा और वहाँ पर आपका प्रस्तुती करां किस तरह का हो मुझे लगता है कि इनका प्रयोग करने से निश्चित रूप से बेहतर अंग प्राब्त हो सिपते हैं दक्टर सरवक के भूशन जी बराबर संस्कत की सेवावे रत हैं लगे हुए हैं और हम लोगों की जानकारी में क्योंकि आर्म हसे ही हम इसको जानते हैं कि बराबर बिभिन रूपों में साक्षाद भी और बिभिन प्रकार की पुस्तकों के माध्यम से भी और नेट के माध्यम से भी आपके बीच बराबर उनका जुडाव है तो इस प्रकार से संस्क्रित के प्रतियोगियो की समग्गर रूप से सेवा किस तरह से हो इसके लिए उनका प्रयास बराबर बना रहा है तो इसलिए उनको हम बहुत-बहुत धन्यवाद प्रदान करते हैं और अपेक्षा करते हैं कि निश्चत रूप से इसी तरह से संस्कत जगत में वे बढ़ोतरी करते रहें धन्यवाद करते हैं